दोस्तों अगर दिलिब जोसी के कैरियर की बात करें तो दिलिब जोसी ने अपने एक्टिंग कैरियर की सुरुआप 1989 में फिल्म मैंने प्यार किया से किया था जिसमें उन्होंने रामो नाम के नोकर का किरदार निमाया था उन्होंने और भी बहुत से फिल्मों में काम किया जैसे कि फिर भी दिल है हिंदुस्तानी और हम आपके है कौन दिलिप जूसी ने मैंने प्यार किया फिल्म करने से पहले बहुत से गुजराती ड्रामाज में काम किया है दिलिव जोसी ने दुनिया है रंगीन और वाग क्या बात है जैसे साउथ इंडियन सोज में काम भी किया है साल 2008 में दिलिव जोसी को पॉपलर टीवी सिरियल तारत मेता का उल्टा चस्मा में जेथालाल गड़ा का रोल प्ले करने का ओफर मिला तारत मेता का उल्टा चस्मा के टीवी सो में दिलिव जोसी की परफार्मेस देखकर लोग उन्हें काफी पसंद करने लगे और इसके साथ ही उन्हें बहुत सरे अवार्ड्स से समानिक भी किया गया इनमें परमूख हैं टेली अवार्ड्स और आईटीए अवार्ड्स दिलिव जोसी ने बहुत सरे टीवी सीरियल में काम किया है लेकिन उन्हें से कुछ ऐसे टीवी सीरियल हैं जिने लोगों द्वारा काफी जादा पसंद किया गया इनमें सामिल हैं कभी ये कभी वो हम सब एक हैं सुगमंगल सोधान क्या बात है दाल में काला और मेरी बीबी वंडर्फूल दिलिव जोसी ने छोटे पड़े के साथ साथ बड़े पड़े के फिल्मों में भी काम किया है इनमें सामिल है मैंने प्यार किया हम आपके है कौन स और आखो पर फिर भी दिल है हिंदुस्तानी खिलाडी 420 दिल है तुम्हारा वर्टु कापोर हमराज फिराक दौन मुद्धु स्वामी डूंटे रह जाओगे दूस्तों ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में लिट करके जरूर बताना और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो दे